देश में फर्जीवाड़े के मामले आजकल आम हो चले हैं। सरकारी हो, प्राइवेट हो या कोई और संस्था, हर जगह पर फर्जीवाड़ा तो जैसे अपने पैर पसार कर बैठा हुआ है। अब सोचिए उत्तर प्रदेश टीचर और फर्जीवाड़ा, ये सुनकर आपको लगेगा कि हम उत्तर प्रदेश में टीचरों की भर्ती में हुए फर्जीवाड़े के मामले की बात कर रहे हैं। नहीं, ये बात ज़रा इससे थोड़ी उलट है। हाल ही में उत्तर प्रदेश से एक मामला सामने आया जहां पर एक टीचर एक साथ 25 स्कूलों में नौकरी करती पाई गई। नहीं नहीं, आप यहाँ ये मत समझिएगा कि ये टीचर वाकई में 25 स्कूलों में पढ़ाती है। दरअसल मामला कुछ यूं है कि एक शिक्षिका जिसका नाम अनामिका शुक्ला है, उन पर आरोप है कि उन्होंने राज्य के 25 कस्तूरबा गांधी विद्यालयों में नौकरी की है और पिछले एक साल में वो 1 Crore Salary भी ले चुकी हैं। जब ये मामला सामने आया तो तुरंत ही विभाग से जुड़े अधिकारियों में हड़कंप मच गया। आनन फानन में पता लगाया गया कि आखिर ये कौन शिक्षिका है जो 25 स्कूलों में पढ़ा रही है। 25 स्कूलों में एक साथ पढ़ाने वाली टीचर मैनपुरी की रहने वाली है और साइंस पढ़ाती है। जो मामला सामने आया तो इसको लेकर जांच बिठा दी गई। basic shiksha vibhag की तरफ से डिजिटल डेटाबेस तैयार करने के दौरान ये जानकारी सामने आई और उसमें पता चला कि एक ही नाम और फोटो के साथ ये टीचर अलग-अलग ज़िलों के 25 स्कूलों में रजिस्टर्ड है। इन ज़िलों में प्रयागराज, अंबेडकर नगर, बागपत और सहारनपुर जैसे नाम शामिल हैं। डिजिटल डेटाबेस अटेंडेंस होने के बावजूद भी ये टीचर अब तक 1 करोड़ की सैलरी ले चुकी है। हालांकि अब इनकी सैलरी पर रोक लगा दी गई है और जांच की जा रही है कि कैसे और किस तरीके से एक ही नाम और फोटो से अलग-अलग स्कूलों में पढ़ाती हुई ये शिक्षिका बताई जा रही है और हर जगह की सैलरी इन्हें दी जा रही है। कस्तूरबा गांधी विद्यालयों में कॉन्ट्रैक्ट बेस पर भी टीचरों को नौकरी दी जाती है, तो इसके इस पहलू को भी खंगालने की कोशिश की जा रही है। जब से मामला सामने आया है तब से शिक्षा के प्रशासनिक महकमे में हड़कंप सा मचा हुआ है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.